नमस्ते दोस्तों, ये वीडियो में हम लोग सीखेंगे आज के दिन हम लोगों को इंडियन मार्केट में जो प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिला है, उसके साथ साथ यूएस मार्केट में और यूके मार्केट में भी हम लोगों को डाउन साइड का मोमेंटम देखने को मिल चुका है। यूएस मार्केट वीडियो बनाते समय 200 पॉइंट यहाँ पर डाउन साइड का मोमेंटम दिखा रहा है। तो इन सब का हमारे मार्केट के ऊपर कल के दिन क्या इंपैक्ट होगा और चाइना की तरफ से जो बड़ा न्यूज़ निकल कर आया हुआ है उसको देखते हुए हमें कल के दिन किस तरीके का रणनीति अपनाना पड़ेगा। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं निफ्टी का एनालिसिस। अभी आपके सामने मैंने निफ्टी का स्पॉट का डेली का चार्ट लगाया हुआ है। कल के एनालिसिस के वीडियो में मैंने आपको बताया हुआ था कि मार्केट जो कंटिन्यूसली चार दिन से हायर क्लोज हम लोगों को दिखाते जा रहा है, उसके बाद यहाँ पर कहीं ना कहीं एक प्रॉफिट बुकिंग वाला डे हम लोगों को एक्सपेक्टेड है। और कल के दिन का हाई हम लोगों ने एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस करके बताया हुआ था, वहाँ से हम लोगों को एक अच्छा खासा प्रॉफिट बुकिंग की वजह से डाउन साइड का मोमेंटम देखने को मिल चुका है। अभी कौन से बात के ऊपर आपको फोकस करना पड़ेगा इसको समझने की कोशिश कीजिए। सबसे पहले मार्केट कंटिन्यूसली चार दिनों से अपसाइड का मोमेंटम दिखा रहा था। यहाँ पर जो लोगों ने अच्छे खासे नीचे वाले रेट पर कॉल बाय करके प्रॉफिट कमाया रहेगा, उन्होंने यहाँ पर प्रॉफिट बुक करना प्रेफर किया और जो पुट कॉल रेशो है वो भी एक हायर साइड के ऊपर जा चुका था। जो लोगों ने मेरा ओपन इंटरेस्ट का फ्री वाला कोर्स किया रहेगा उनको पता है इसको किस तरीके से इंटरप्रेट करना है। तो ये हायर साइड पर पुट कॉल रेशो हायर होने के कारण यहाँ पर हम लोगों को एक प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल चुका है। अभी कल के दिन हमारे लिए जो इंपॉर्टेंट लेवल निकल करके आ रहे हैं वो बहुत ही इंटरेस्टिंग लेवल बन के आ रहे हैं। जब आप इसको 15 मिनट चार्ट के ऊपर देखोगे तो आपको इसका इंपॉर्टेंस समझ में आ जाएगा। सबसे पहले हम लोगों को ऊपर की साइड में एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल दिखाई दे रहा है और नीचे की साइड में हम लोगों को एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल दिखाई दे रहा है। अगर आप ठीक से देखोगे तो ये लेवल के ऊपर हम लोगों को एक इंपॉर्टेंट चार्ट पैटर्न बनता हुआ दिखाई दे रहा है। कितने लोगों को ये चार्ट पैटर्न समझ में आ रहा है, वीडियो को लाइक करके मुझे कॉमेंट सेक्शन में चार्ट पैटर्न का नाम बता दीजिए। तो ऊपर की साइड में हम लोगों को 22,121 का एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल दिखाई दे रहा है। कल के दिन मार्केट अगर इस लेवल को ब्रेक करता है तो हम लोगों को अपसाइड का मोमेंटम देखने को मिल सकता है। नीचे की साइड में अगर <laughs> आप लोग देखोगे तो यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट बनता हुआ दिखाई दे रहा है 21,980 के करीब का। कल के दिन मार्केट अगर इस लेवल के नीचे निकलता है तो यहाँ पर एक बड़ा डाउन साइड का मोमेंटम होने की आशंका है। इसके पीछे के रीज़न आपको समझ में आने चाहिए। जब तक आपको रीज़न नहीं समझ में आ जाएंगे तब तक आप खुद का एनालिसिस नहीं कर पाओगे। सबसे पहला रीज़न जो है वो एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल जो है जिसको मार्केट ने मल्टीपल बार टेस्ट किया हुआ है, तो यहाँ पे ब्रेक होने के बाद डाउन साइड का मोमेंटम रहने की प्रोबेबिलिटी बढ़ जाती है। सेकंड पॉइंट, यहाँ पर अगर आप देखोगे तो मार्केट ने एक गैप बनाया हुआ है। ये गैप फिल करने के लिए मार्केट यहाँ पर नीचे की साइड में आ सकता है। मेरा गैप का वीडियो आप जाके देख लीजिए, गैप थ्योरी मैंने पूरा एक्सप्लेन वहाँ पर करके बताया हुआ है। YOUTUBE में अभी भी वो वीडियो मेरे चैनल पर अवेलेबल है।
फिर थर्ड इंपॉर्टेंट पॉइंट जो आता है वो ओपन इंटरेस्ट के डेटा का आता है। अगर आप देखोगे तो बाईस हज़ार का जो लेवल है एक क्रूशियल लेवल यहाँ पर बन चुका है। तो ओपन इंटरेस्ट की डेटा में अगर आप देखोगे तो पुट की साइड में वहाँ पर हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट बन चुका है। तो यहाँ पर प्रीवियसली जितने भी लोगों ने बाई के पोजीशन बनाए रहेंगे वो लोग एक एक्सपेक्टेशन लेके बैठे हुए हैं कि इस लेवल के करीब मार्केट ऊपर सस्टेन कर पाएगा। लेकिन अगर आप यहाँ पर देखोगे तो मार्केट यहाँ से ज़्यादा ऊपर गया था, लेकिन यहाँ पर बाइंग प्रेशर आने के बावजूद भी मार्केट ज़्यादा ऊपर नहीं आ पाया। तो कल के दिन मार्केट अगर यहाँ पर कहीं पे फ्लैट खुलता है तो ये डाउन साइड का मोमेंटम जो है ये मार्केट को नीचे लेके आएगा, क्विक मोमेंटम हो जाएगा। अपना पहला टारगेट जो निकल करके आ रहा है वो इक्कीस हज़ार नौ सौ के करीब का पहला टारगेट वाला लेवल निकल करके आ रहा है। कल के दिन इसको LIVE MARKET में आप चेक करके देख सकते हो। अगर ये तीनों पॉइंट अच्छी तरीके से वर्क करते करते हैं तो नेक्स्ट टाइम आपका आपके एनालिसिस में ये तीनों पॉइंट को ऐड कर सकते हो। अभी देख लेते हैं कि इंट्राडे में हम लोगों को कौन से लेवल के ऊपर और फोकस करना पड़ेगा। फिलहाल के लिए जो अभी पैटर्न यहाँ पर मैंने डेवलप किया हुआ है, इस पैटर्न के अलावा और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट हम लोगों को कंसिडर करना पड़ेगा कि मार्केट जो है वो मार्केट में एक इंपॉर्टेंट सेलिंग जोन भी यहाँ पर बनता हुआ दिखाई दे रहा है। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो बाईस हज़ार एक सौ से लेकर यहाँ पर बीस हज़ार अस्सी के बीच में मार्केट में एक तगड़ा सेलिंग का प्रेशर हम लोगों को देखने को मिल चुका था। तो कल के दिन अगर मार्केट इस लेवल को डाउन साइड की तरफ रिस्पेक्ट करता है तो डाउन साइड का रिवर्सल वाला प्रोबेबिलिटी यहाँ पर बनता हुआ दिखाई दे रहा है। कल के दिन मार्केट अगर डायरेक्टली गैप अप ओपन होता है तो गैप अप ओपनिंग के बाद फिर यहाँ से हम लोगों को डाउन साइड का रिवर्सल वाला मोमेंटम देखने की आशंका है। मार्केट में फ्रेश बाइंग एक ही तौर पर आ सकती है, जैसा मैंने आपको बताया हुआ है कि जब मार्केट एक लाइफ टाइम हाई को, हिस्टोरिक हाई को ब्रेक करेगा तभी अपसाइड का मोमेंटम देखने को मिलेगा। लेकिन उसके लिए मार्केट कल के दिन यहाँ पर रेंज बाउंड मोमेंटम दिखाना जरूरी है। तो फिर बुधवार के दिन हम लोगों को बहुत सारे ग्लोबल ट्रिगर मिलने वाले हैं और इस ग्लोबल ट्रिगर के बाद ही हम लोगों को मार्केट में अपसाइड का मोमेंटम देखने को मिल सकता है। लेकिन इसकी आशंका थोड़ी कम है। इसके पीछे का रीज़न है चाइना की तरफ से जो अभी खबर निकल के आई है ब्लूमबर्ग के हवाले से, तो यहाँ पर चाइना जो है वो एक स्टिमुलस पैकेज देने की तैयारी कर रहा है। ये स्टिमुलस पैकेज जो है वो स्टिमुलस पैकेज अप्रोक्सीमेटली तेरह हज़ार नौ सौ करोड़ के करीब का आ रहा है। तो एग्जैक्टली अभी इसका कंफर्मेशन अभी इंडियन सिनेरियो में आप लोगों को कंसिडर करना पड़ेगा और फिर उसके बाद हम लोगों को एक कंक्लूसिव जब कंफर्मेटिव डाटा मिलेगा तो उसके बाद हम लोग इसको एनालिसिस डीपली करेंगे। अभी देख लेते हैं कि bank nifty हम लोगों को किस तरीके का मोमेंटम यहाँ पर इंडिकेट कर रहा है। bank nifty का मैंने आपके सामने अभी चार्ट लगाया हुआ है डेली का। पहले हम लोग डेली चार्ट के ऊपर एनालिसिस करेंगे और फिर उसके बाद इंट्राडे में जाएंगे। मैंने आपको कल के वीडियो में बता दिया था कि bank nifty में भी हम लोगों को कंटिन्यूसली चार दिन सीरीज ऑफ हायर हाइज और हायर लोज और हायर क्लोज मिलते हुए दिखाई दे रहे हैं और मार्केट ने यहाँ पर एक प्रॉफिट बुकिंग वाला जोन ऑलरेडी क्रिएट करके रखा हुआ है जहाँ से अच्छा खासा सेलिंग का पोजीशन इनिशिएट हुआ था। तो एग्जैक्टली इसी जोन में जाने के बाद मार्केट में अच्छा खासा प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल चुका है।
जो लोग मेरे रेगुलर वीडियो देखते हैं उनको कल के वीडियो में पता रहेगा कि जितने भी लेवल मैंने आपको दिए हुए थे एग्जैक्टली सभी लेवल को मार्केट ने रिस्पेक्ट किया हुआ है। और मार्केट रिस्पेक्ट करने के बाद फिर हम लोगों को कंसिडर करना पड़ता है कि इस लेवल के करीब आने के बाद प्राइस एक्शन को किस तरीके से रीड करना है। ये मेरा फ्री वाला Telegram Channel का लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाला हुआ है, आप वहाँ पर उसको ज्वाइन करके देख सकते हो। अभी कल के दिन का मोमेंटम कैलकुलेट करने के लिए हम लोगों को जाना पड़ेगा इंट्राडे चार्ट के ऊपर। अभी आपके सामने मैंने इंट्राडे का स्पॉट का डेली स्पॉट का चार्ट लगाया हुआ है। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो नीचे की साइड में हम लोगों को एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल बनता हुआ दिखाई दे रहा है, जिस सपोर्ट लेवल को मार्केट ने मल्टीपल बार टेस्ट किया हुआ था। अभी इस सपोर्ट लेवल के करीब जाने के बाद हम लोगों को दिखाई दे रहा है कि ये अड़तालीस हज़ार के करीब का आ रहा है। प्लस कितने लोगों को यहाँ पर एक चार्ट पैटर्न बनता हुआ दिखाई दे रहा है, वीडियो को लाइक करके कॉमेंट सेक्शन में मुझे उसका नाम बता दीजिए। अगर आप यहाँ पर देखोगे तो मार्केट ने कंटिन्यूसली एक अपसाइड का मोमेंटम बनाया हुआ था और इस अपसाइड मोमेंटम के बाद हम लोगों को एक यहाँ पर पैटर्न बनता हुआ दिखाई दे रहा है। इसको बोलते हैं हेड एंड शोल्डर पैटर्न। ये हेड एंड शोल्डर पैटर्न का नेकलाइन जो निकल करके आ रहा है वो अड़तालीस हज़ार तीस के लेवल के करीब का आ रहा है। अगर मार्केट इसको डाउन साइड की तरफ ब्रेक करता है तो बहुत ही तगड़ा डाउन साइड का मोमेंटम हम लोगों को देखने को मिल सकता है। इसको कंसिडर करने का इसके पीछे का रीज़न एक ही है। तो पहला है जो ग्लोबल मार्केट में हम लोगों को जो है वो डाउन साइड का मोमेंटम दिखाई दे रहा है। इंडियन मार्केट में put call ratio higher side के ऊपर है। बुधवार के दिन हम लोगों को बड़े डेटा पॉइंट यूएस मार्केट में और यूके मार्केट में देखने को मिलने वाले हैं। गुरुवार के दिन हमारा एक्सपायरी होने वाला है तो वो भी मोमेंटम हम लोगों को देखने को मिल चुकेगा। फिफ्थ पॉइंट अगर आप देखोगे तो अच्छा खासा अपसाइड का मोमेंटम जो है वो हो चुका है और अपसाइड मोमेंटम के बाद हम लोगों को 15 मिनट चार्ट के ऊपर एक ट्रेंड चेंज का सिग्नल मिल चुका है। तो इतने सारे पॉइंट को अगर आप कंसिडर करते हो तो आने वाले दो तीन दिन हम लोगों को स्टॉक मार्केट में बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। तो आपको पूरी तरीके से फोकस करके यहाँ पर काम करना पड़ेगा। कल के दिन अगर कोई और बढ़िया अपॉर्चुनिटी डेवलप हो जाता है LIVE MARKET में तो अपने फ्री वाले चैनल में मैं अपडेट कर दूंगा, जिसका लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने डाला हुआ है। ये वीडियो अगर आपको अच्छा लग रहा है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और अपने YOUTUBE चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन का बटन दबा दीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट एजुकेशनल वीडियो में। Thank you very much.